अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे baigan masala और उससे हमें क्या क्या चाहिए बताओ। सेंग, तिल, कोतमीर, इमली, अक्खी लाल मिर्ची, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन और इस सेंग और तिल को हम भूनते हैं। इसमें मैं डालूँगी तिल अच्छे से भूनने के लिए। हमारी तिल भुने जा रही है। तिल हमारी हो गई है। आइए हम इसे एक प्लेट में निकालते हैं। और अब इसमें डालूँगी मैं सेंग, उसे भी अच्छी भूनने दूँगी। अच्छे से भूनने से उसका छिलटा निकल जाएगा। सेंग भी हमारी हो गई है। अक्खी लाल मिर्ची और हरी मिर्ची हम डालेंगे, वो भी हम भुनेंगे। एक चम्मच डालूँगी ऑयल ताकि अच्छे से हो जाए वो। भूनने के बाद उसका अच्छा टेस्ट आता है। आइए हम उसे भी निकाल लेते हैं। हमारी मिर्ची भी हो गई है। अब इसमें डालूँगी मैं थोड़ा सा पानी और इसमें रखूँगी इमली भिगा कर, क्योंकि इसमें टमाटर नहीं पड़ता है। सेंग हमारी ठंडी हो गई है। हम इसे अच्छे से मसल लेंगे ताकि इसका छिलटा जो है निकल जाए। मसाला हो गया, हम इसमें से निकाल रहे छिलटे। अदरक को हम काट लेंगे मोटा मोटा और अब हम डालेंगे मिक्सर के जार में सेंग, तिल, अक्खी लाल मिर्ची और अदरक और लहसुन। बस चार चीज़ डालना है और थोड़ी सी कोतमीर हम डालेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि सूखा सूखा हो जाता है। थोड़ी सी कोतमीर अब डालेंगे इसमें और थोड़ा सा पानी भी डालेंगे इसके अंदर। अब हमारा मसाला हो गया है तैयार। आइए हम एक बर्तन में पानी लेते हैं, उसमें डालते हैं थोड़ा पानी, एक चम्मच नमक, ताकि मैं बैंगन काट के उसमें डालूँगी और बैंगन को हम लोग धो लेंगे अच्छे से। पानी में नमक डालने से बैंगन काले नहीं होते, इसके लिए नमक बैंगन काट के जो जिसमें रखेंगे उसमें नमक और पानी डालना चाहिए। हम्म। बैंगन हम इसमें काट के रखेंगे। इसका जो काला पानी लगभग हम सभी बैंगनों में ऐसा करेंगे, चीरा मारेंगे, उसे पूरा कट नहीं करेंगे। हमारे बैंगन हो गए हैं, देखिए पानी कैसा काला हो गया है इसमें का।
अब हम इसमें भरेंगे। यह है अक्खी लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और गरम मसाला पाउडर है। ये हम रखेंगे साइड में। अब इसमें हम भरेंगे बैंगन में मसाले अच्छे से, ताकि उसके मसाले अच्छे से अंदर लग जाए। लगभग हमें सभी बैंगनों में ऐसा करना है, मसाला बैंगन तभी बनेगा। मसाले में, बैंगन में मसाला मैंने लगा दी हूँ। देखो पानी कितना काला है। अब एक बर्तन में हम रखेंगे, उसमें डालेंगे ऑयल। ऑयल हमारा गर्म हो गया, उसमें डालेंगे हम ज़ीरा। ज़ीरा अच्छे से लाल हो जाए तो हम उसमें वो जो मसाला बच गया है वो आधा हम इसमें डालेंगे। हल्दी, गरम मसाला, मिर्ची, धनिया पाउडर भी डालेंगे उसमें, अच्छे से उसे हिलाएंगे ताकि नीचे उसका मसाला ना पकड़े। सेंग है वो नीचे पकड़ती है, इसके लिए उसमें थोड़ा हिलाएंगे। अब उसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, फिर से हम उसको हिलाएंगे। थोड़ा सा पानी ऐड के करके पाँच दस मिनट के लिए या पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे। पाँच दस मिनट हो गए, हमारा मसाला भी अच्छे से तैयार हो गया है, तरी भी ऊपर आ गई है। अब इसमें हम मसाले भरे हुए बैंगन छोड़ेंगे। मसाले बैंगन मैंने पूरे छोड़ दी उसके अंदर। अब उसे हम रखेंगे ढककर दस मिनट के लिए। हमारा मसाला बैंगन तैयार।
अगर अल्लाह।
baigan masala अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।